इस वीडियो में जो हम यूएफा नेशंस लीग का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा Czech Republic versus Spain के बीच। मैच का वेन्यू होगा Czech Republic, किक ऑफ होगा रात में 12:15 AM पे। तो दोस्तों बात कर रहे हैं स्पेन की, ये एक टॉप फुटबॉल प्लेइंग कंट्री मानी जाती है और इनकी फीफा रैंकिंग है सेवन्थ और कई बड़े बड़े स्टार प्लेयर स्पेन के लिए खेलते हैं। इनका मैच है Czech Republic से, जो कि एक डिसेंट सी कंट्री है, 33 इनकी फीफा रैंकिंग है और इनके लिए भी ठीक ठाक से प्लेयर्स खेलते हैं, बट स्क्वाड क्वालिटी में स्पेन फार बेटर है as compare to Czech Republic. Although match Czech Republic के घर में है, लेकिन इस मैच में स्पेन की स्क्वाड क्वालिटी को देखते हुए स्पेन यहाँ पे फेवरेट्स होगी। अब मैं आपको इनका वाला ग्रुप दिखाता हूँ। अभी स्पेन थर्ड में, Czech Republic फर्स्ट में, क्योंकि Czech Republic अपना पहला मैच जीत गई थी स्विट्जरलैंड के अगेंस्ट, जबकि स्पेन ने एक टॉप पोर्टुगल टीम से एक वन वन का ड्रॉ किया था। बट अभी काफ़ी टाइम है, अभी ये ग्रुप देखने की उतनी वैल्यू नहीं है मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि अभी बहुत सारे मैचेस इन लोगों ने खेलने हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग लास्ट होते होते जब एंड होगा ग्रुप, तब तक पोर्टुगल या स्पेन में ही आपको कोई टॉप ऑफ द टेबल में दिखेगा। फिलहाल मैं आपको रिसेंट फॉर्म दिखाता हूँ। तो रिसेंटली जब से लुइस एनरिके स्पेन के मैनेजर बने हैं, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस स्पेन ने किया है। आप इनके लास्ट तीन मैचेस देखेंगे तो इन तीन में जो लास्ट दो मैचेस हैं वो वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स के मैचेस हैं, जिसमें स्पेन ने वन नील से ग्रीस को हराया था, सराबिया ने पेनल्टी में गोल मारा था। उसके बाद स्पेन ने वन नील से स्वीडन को भी हराया था, मोराता का गोल आया था और डैनी ओल्मो का असिस्ट आया था। अभी जो लास्ट मैच स्पेन ने खेला, आपको याद होगा हमने दो तीन दिन पहले कवर भी किया था, स्पेन वर्सेस पोर्टुगल था, मोराता ने गोल मारा था और सराबिया ने फिर से असिस्ट दिया था। तो मोराता रिसेंट टाइम में स्पेन के लिए बहुत अच्छा परफॉर्मेंस पुट इन कर रहे हैं। और आप एक नोट, चीज नोटिस करेंगे, लास्ट तीन बड़े मैचेस में ना स्पेन ने सिर्फ एक गोल कंसीड किया, ऑल्दो उन्होंने बहुत ज़्यादा गोल्स भी नहीं मारे, एक ही गोल मारा है, बट कंसीड भी उन्होंने सिर्फ एक ही गोल किया है। तो यानी कि ये स्पेनिश जो टीम है बहुत ज़्यादा डिफेंसिवली सॉलिड है। अब मैं आपको दिखाता हूँ Czech Republic का परफॉर्मेंस। तो जो लास्ट उन्होंने दो वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स मैचेस खेले थे, उसमें वो टू नील से उन्होंने एस्टोनिया को हराया था, ब्रबेक और सिकोरा ने स्कोर किया था और जीमा और कोपिक का असिस्ट आया था। उसके बाद उनको स्वीडन ने वन नील वन नील से हरा के ना वर्ल्ड कप से बाहर कर दिया था। यानी कि वर्ल्ड कप आपको जो इस सीजन एंड में होने वाला है, इस साल के एंड में, उसमें आपको Czech Republic नहीं दिखाई देगी क्योंकि ये टीम क्वालिफाई नहीं कर पाई। उसके बाद इसी ग्रुप का मैच हुआ था नेशंस लीग का, अभी दो तीन दिन पहले ही, उस मैच में टू वन से इसी ग्रुप की स्विट्जरलैंड टीम को Czech Republic ने हराया था, कुछ ने स्कोर किया था। बाकी ये दोनों टीम्स के रिसेंट परफॉर्मेंसेज है, स्पेन के बहुत अच्छे हैं जबकि Czech Republic थोड़ी सी इनकंसिस्टेंट है। बाकी मैंने बता दिया इस मैच में स्पेन एक फेवरेट टीम होगी, तो अभी के लिए स्मॉल लीग में हम स्पेन को ही बैक करके अपनी टीम बनाएंगे। अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हैं, कुछ कॉम्बिनेशन आप Czech Republic फेवर के ले जा सकते हैं। हो सकता है अपने घर में एक उलटफेर कर दे, या हो सकता है स्पेन को जीरो जीरो वन वन के ड्रॉ में रोक ले, तो ये स्कोर लाइन वाली जीएल टीम्स भी आप जरूर ले जा सकते हैं। फिलहाल प्रोबेबल लाइनअप पे हम आते हैं। उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4500 या 4400 के आसपास सबसे वाला चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले मेरे अकॉर्डिंग जो फेवरेट होगी स्पेन, उनकी बात करते हैं। तो स्पेन यहाँ पे फेवरेट होगी। अभी के लिए मैं इनके मैक्सिमम प्लेयर पिक करूंगा, यानी कि सिक्स या सेवन प्लेयर मैं स्पेन की पिक करने वाला हूँ। अब दोस्तों इस पिछले मैच से ना इस मैच में रूमर से निकल के आ रहे हैं बहुत ज़्यादा चेंजेस करने वाले हैं लुइस एनरिके अपनी इलेवन में। तो ये जो मेरे को इलेवन मिली है ना, ये एएस करके एक टॉप का न्यूज़पेपर है जो स्पोर्ट्स मेनली फुटबॉल की टीम्स वगैरह काफ़ी हद तक उनकी प्रिडिक्ट की हुई टीम्स सही होती है, वही खेलती है, तो उन्होंने प्रिडिक्ट किया है। और इस टीम में आप देखेंगे पिछले मैच में बुस्केट्स हो गए, मुराता हो गए, पाब्लो सराबिया हो गए, इवन जॉर्डी अल्बा, एचपल इक्वेटा, ये सभी को शायद आज स्टार्ट नहीं मिलेगा, इन सभी को रेस्ट मिलने वाला है और कुछ दूसरे प्लेयर्स को मौका मिल सकता है। तो फिलहाल इलेवन देखते हैं जो प्रोबेबल होगी। उनाई सिमन इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर होंगे। करवाहाल पिछले मैच में एचपल इक्वेटा खेले थे, इस मैच में करवाहाल खेलेंगे। इनिगो मार्टिनेज और पाउ टोरेस इनके सेंटर बैक होंगे। पिछले मैच में इनिगो मार्टिनेज के प्लेस में लीड्स यूनाइटेड के लॉरेंटे खेले थे और लेफ्ट बैक में अल्बा के प्लेस में खेलेंगे मार्कोस अलोंसो जो कि चेल्सी के प्लेयर हैं। स्टिल ये बैकलाइन भी बहुत ज़्यादा सॉलिड है। करवाहाल है जो अभी अभी रियल मैड्रिड से चैंपियंस लीग जीत के आया है। अलोंसो बहुत अच्छा सीजन उनका चेल्सी के लिए किया है, बहुत अटैकिंग फुल बैक है। टोरेस और मार्टिनेज दोनों बहुत सॉलिड है। टोरेस विलारियल में खेलते हैं, पाउ टोरेस, और Inigo Martinez Athletic Club Bilbao जो कि ला लीगा का क्लब है वहां खेलते हैं। तो अभी भी किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा, मैं स्पेन को ही करूंगा और मैं इनके ही मैक्सिमम डिफेंडर पिक करने वाला हूं। अब एक चीज है ना, इस मैच में रैंडम सब्स्टिट्यूशंस हो सकते हैं। पिछले मैच में भी आपने देखा होगा फेरन टोरेस जल्दी सब्स्टिट्यूट हो गए थे और आई थिंक गावी भी 80 मिनट के आसपास सब्स्टिट्यूट हो गए थे और एक दो प्लेयर और सब्स्टिट्यूट हो गए थे। इस मैच में भी ऐसे ही रैंडम सब्स्टिट्यूशंस हो सकते हैं, तो सब्स्टिट्यूशंस तो कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता। तो फिलहाल अगर किसी एक टीम को बैक करना होगा क्लीन शीट के लिए, मैंने बता दिया मैं स्पेन को बैक कर रहा हूं। और जिस तरह से स्पेन लास्ट कुछ एक दो ईयर से डिफेंसिवली सॉलिड रही है लुइस एनरिके के अंडर में, मैं उनके अभी के लिए सारे के सारे यानी कि चार के चार डिफेंडर आपको सजेस्ट करूंगा पिक करने के लिए। बट आप चाहे तो एक एक्स्ट्रा अटैकर भी पिक कर सकते हैं क्योंकि अटैकिंग वाइज इनके उसमें अच्छे अच्छे प्लेयर्स मौजूद हैं। बट मैं अभी के लिए ये चारों के चारों डिफेंडर पिक करके चल रहा हूँ। अगर आपको मिनिमम तीन पिक करने हैं तो मे भी आप इनिगो मार्टिनेज को सेक्रीफाइस कर सकते हैं क्योंकि अलोंसो और करवाहाल जिस पोजीशन में खेल रहे हैं कभी भी वहां से गोल असिस्ट तक कर सकते हैं, डिफेंसिव वाइज सॉलिड है। पाउ टोरेस मेरे अकॉर्डिंग लपोर्ट के बाद इनके बेस्ट डिफेंडर है, हेडर में भी अच्छे हैं। तो अभी के लिए मेरी टॉप थ्री चॉइस है। इनिगो मार्टिनेज अगर किसी एक को मेरे को सेक्रीफाइस करना है इनको करूंगा, नहीं तो हो सकता है मैं चारों के चारों पिक कर लूँ। कोके बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं कर पाते जब स्पेनिश नेशनल टीम के लिए खेलते हैं, अभी मैं इग्नोर कर रहा हूँ, ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हैं। रॉड्री जैसा मैन सिटी में खेलते हैं वैसा स्पेन में अभी तक इनको उतने मौके नहीं मिले, क्योंकि यहाँ पे बुस्केट्स खेलते हैं इनकी पोजीशन में, बट आज इनके पास मौका है, अच्छा प्लेयर है, विदाउट गोल असिस्ट आपको 25 से 30 पॉइंट दे सकता है। और आप, आप आपने देखा होगा मैन सिटी के मैचेस में बीच बीच में आके रैंडम गोल भी मार जाते हैं, बट अभी तक स्पेन के लिए उतने गोल असिस्ट तो नहीं किए। बट स्टिल अगर आपको लग रहा है कोई अटैकर फ्लॉप जाएगा, श्योरली आप रॉड्री को अपनी टीम में उसके प्लेस में पिक कर सकते हैं, क्योंकि रॉड्री आपको सेफ रिलायबल पॉइंट दे सकते हैं। बट मैंने अभी के लिए रॉड्री को पिक नहीं किया। गावी बहुत अच्छा प्लेयर है, पिछले मैच में इसने आई थिंक 28 या 30 पॉइंट दिए थे विदाउट गोल असिस्ट, जिसमें दो इंटरसेप्शन किए थे, दो चांस क्रिएट किए थे और कुछ पासेस के पॉइंट दिए थे। ऑल्दो ये इससे भी ज़्यादा देने में केपेबल है, ऑन टारगेट भी लेता है, बहुत चांस क्रिएट भी करता है, गोल असिस्ट भी कर सकता है। तो गावी आपके लिए एक अच्छा पिक हो सकता है मिडफील्ड सेक्शन में, तो श्योरली गावी भी एक ऑप्शन है। या आप गावी पिक कर सकते हैं या आप पिक कर सकते हैं डैनी ओल्मो को, जिनको कि इस मैच में मौका मिलने वाला है, आरबी लाइपजिग के लिए खेलते हैं, बहुत अच्छा प्लेयर है, गोल असिस्ट इन दोनों में अगर गावी और इसमें ज़्यादा चांस जिसका होगा गोल असिस्ट का, मेरे अकॉर्डिंग वो ओल्मो होगा। तो अभी के लिए तो मैंने ओल्मो को पिक करके गया हूँ, बट आप श्योरली ओल्मो वाले प्लेस में गावी के साथ जा सकते हैं। या आप ऐसा भी कर सकते हैं, एक अगर आप डिफेंडर सेक्रीफाइस कर रहे हैं तो आप गावी ओल्मो दोनों को पिक कर सकते हैं। हाँ एक चीज़ है ना, ओल्मो को मैंने देखा है मोस्टली मैच में जल्दी सब्स्टिट्यूट होते हुए स्पेन के लिए, और गावी पिछले मैच में भी जल्दी सब्स्टिट्यूट होते हैं, शायद आज भी हो सकते हैं। बाकी फॉरवर्ड में मोराता के प्लेस में आज रूमर सारे राउल डी टॉमस को स्टार्ट मिलने वाला है, बहुत हाईली रेटेड ये स्ट्राइकर है, एस्पेनियोल में खेला था इस सीजन इसने ला लीगा में और 17 गोल मारे थे, जो कि एक बहुत अच्छा स्टेट है। और अभी ऑल्दो स्पेनिश नेशनल टीम में उतने मौके नहीं मिले, लेकिन अब धीरे धीरे मौके मिलने लगे हैं। और राउल डी टॉमस को भी पता है वर्ल्ड कप आ रहा है, तो यहाँ पे as a striker, as a backup striker striker surely सोच रहे होंगे जाने की वहाँ पे वर्ल्ड कप में। तो अभी के लिए राउल डी थॉमस मैं पिक करके चल रहा हूँ, क्योंकि ये अपने आप को प्रूव करने के लिए खेल रहे हैं, गोल असिस्ट कर सकते हैं और ला लीगा में भी इनका सीजन अच्छा गया है, इनने क्वालिटी डिफेंस के अगेंस्ट स्कोर किया है, तो मैं यहाँ पे राउल डी थॉमस के साथ जा रहा हूँ। और राउल डी थॉमस के पीछे आर्सेनल हो गया, एटलेटिको मैड्रिड हो गया, ये क्लब्स भी पड़े हैं ट्रांसफर विंडो में। बट अगर आपको लगता है सिंपली ये फ्लॉप जाएंगे, आप इनको हटा के रॉड्री या गावी ओल्मो दोनों को पिक करके चल सकते हैं, क्योंकि अगर ये फ्लॉप गए शायद हो सकता है जल्दी सब्स्टिट्यूट हो जाए, मुराता सराबिया कोई अंदर आ सकता है। फेरन टोरेस पिछले मैच में हमारे कैप्टन थे, डिसअपॉइंट किया, अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया, लेकिन प्लेयर बड़ा है, पिछला एक मैच खराब जरूर किया, लेकिन जब भी Ferran Torres Spanish national team के लिए खेला है पास्ट कुछ ईयर्स में, तो इस बंदे ने बहुत इंप्रेसिव परफॉर्मेंस किया है। आई थिंक आज ये ड्यू है, गोल असिस्ट आ सकता है, तो अभी के लिए मैं पिक करके चल रहा हूँ। और अगर मोराता सराबिया स्टार्ट नहीं करते, हाई चांसेस है टोरेस पेनाल्टी में भी आपको दिख सकते हैं। ऑल्दो मैं बहुत श्योर नहीं हो सकता है राउल डी थॉमस ले ले, बट एक चांस कहीं ना कहीं है। बट दूसरी चीज़ ये भी है, अगर पिछले मैच की तरह आज भी फ्लॉप रहता है, सब्स्टिट्यूट होने का भी चांस है। बट फिलहाल मैं फेरन टोरेस को ट्रस्ट करके पिक करके इनको कैप्टन भी कर रहा हूँ। हाँ, अगर आपको मोराता खेलते हुए दिखाई दिए, सिंपली आप मोराता को यहाँ पे पिक करके उनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि वो फॉर्म में बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। तो ये स्पेन की प्रोबेबल 11 थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। फिलहाल ये मैंने स्पेन के स्टेट लिखे हैं वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स के, इसमें भी आप देखेंगे तो फेरन टोरेस इनके टॉप स्कोरर थे 4 गोल के साथ। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर से रिमाइंड दिला दूं, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4400 के आसपास सब वाला चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं अपोनेंट जो है हमारा Czech Republic की। तो वाचलिक इनके गोलकीपर होंगे, पहले सविया में खेलते थे, अब ये ओलंपियाकोस में खेलते हैं। अच्छे गोलकीपर है, मैं अज्यूम कर रहा हूँ स्पेन पोजीशन डोमिनेट करके ज़्यादा अटैक करेगी, तो अभी के लिए मैं गोलकीपर Czech Republic के वाचलिक के साथ जा रहा हूँ। थ्री इन द बैक में खेलते हैं जीमा, ब्रबेक और क्रेक्सी, इनके तीन सेंटर बैक है। इसके अलावा सुफाल जो वेस्ट हैम के प्लेयर है और मटेजू इनके दो विंग बैक्स होंगे। अब मटेजू वाले प्लेस में एक जेलेनी नाम का बंदा है जिसने पिछले मैच में भी स्टार्ट किया था, वो भी खेल सकता है। इन दोनों में फिफ्टी फिफ्टी है। तो ये पांचों बंदे आपको फैंटेसी प्लेटफॉर्म में डिफेंस सेक्शन में मिलेंगे। अभी के लिए मैं सारे डिफेंडर स्पेन के पिक कर रहा हूँ मैक्सिमम, बट स्टिल आप एक यहाँ से पिक कर सकते हैं। उस केस में आप इनके दोनों विंग बैक्स में किसी के साथ जा सकते हैं। सुफाल जो कि वेस्ट हैम के प्लेयर है, बहुत अच्छा प्रीमियर लीग में भी खेलते हैं, यहाँ पे भी ये डिफेंसिव वाइज भी अच्छे हैं और काउंटर अटैक में अटैकिंग वाइज भी अच्छे हो सकते हैं। तो मे बी सुफाल या मेटेजू या जेलेनी में जो भी लेफ्ट विंग बैक पोजीशन में खेलेगा उस बंदे के साथ जा सकते हैं। इस वाले प्लेयर के भी इनके डिफेंसिव ऑफेंसिव नंबर डिसेंट है, तो यहाँ पे आप अपना कॉल ले सकते हैं। बाकी सेंटर बैक सभी के लिए मैं इग्नोर कर रहा हूँ, ऑल्दो रैंडम हेडेड गोल मार सकते हैं, लेकिन आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कब कौन सा वाला गोल मारेगा इन सेंटर बैक में। तो अभी के लिए सुफाल या मटेजू में आप किसी के साथ जा सकते हैं। मिडफील्ड में थॉमस सूचेक आपको दिखाई देंगे, ये भी सुफाल के साथ वेस्ट हैम यूनाइटेड में खेलते हैं, इस कंट्री के कैप्टन भी है, बहुत अच्छा प्लेयर है, डिफेंसिव वर्क भी करेगा, पासिस भी करेगा और बॉक्स टू बॉक्स आगे रैंडम हेडेड गोल भी मार सकता है। सूचक की हेडिंग एबिलिटी बहुत सॉलिड है, तो सूचक को मैं श्योरली पिक करूंगा, एक टॉप प्लेयर है Czech Republic का। साडिलेक आपको अच्छे डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं, तो डिसेंट ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं साडिलेक। फॉरवर्ड में आपको यांगटो मिलेंगे जो कि ललीगा में खेलते हैं, हेटाफे नाम के क्लब में, अच्छा प्लेयर है यांगटो, गोल असिस्ट भी करने में केपेबल है, डिफेंसिव वर्क भी करता है, सिलेक्शन भी अच्छा खासा है। तो अभी के लिए मैं यांगटो के साथ जा रहा हूँ जो कि आपको फैंटेसी प्लेटफॉर्म में मिडफील्ड सेक्शन में मिलेंगे। कुस्टा इनका न्यू स्ट्राइकर है, पिछले मैच में एक गोल जरूर मारा, बट अगर गोल असिस्ट नहीं आया उतने पॉइंट नहीं देगा और स्पेन का डिफेंस बहुत सॉलिड है, तो मैं अभी के लिए कुस्टा को पिक नहीं कर रहा हूँ क्योंकि गोल असिस्ट नहीं आया हमारा एक प्लेयर बर्बाद हो सकता है। तो कुस्टा को आप जीएल में ट्राई करना। ह्लोजेक, इस बंदे के बारे में काफी कुछ चल रहा है इन दिनों न्यूज में, बायर लेवरकुसेन ज्वाइन करने वाले हैं, नेक्स्ट बिग थिंग बोला जा रहा है इसको Czech Republic फुटबॉल का। ऑल्दो Czech Republic नेशनल टीम के लिए उतने गोल असिस्ट नहीं आए, लेकिन क्लब फुटबॉल में आई थिंक वहाँ Czech Republic में ही किसी क्लब में खेलता है, स्लाविया प्राग या कहीं में, वहाँ इस बंदे ने बहुत गोल मारे हैं। ऑल्दो मुझे अभी बहुत ज़्यादा अच्छा इसका गेम नहीं लगा, बट आपको पॉइंट लेना है, ह्लोजेक पे पॉइंट ले सकते हैं, हो सकता है गोल असिस्ट कर दे, लेकिन अगर गोल असिस्ट नहीं आया उतना ट्रस्ट मैं नहीं करता, तो मैंने अभी के लिए ह्लोजेक भी पिक नहीं किया, बट श्योरली आप ह्लोजेक के साथ जा सकते हैं। तो ये Czech Republic की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। पेनल्टी पैट्रिक शिक लेगा, लेकिन आपको याद होगा यूरोज में बहुत अच्छा कैंपेन किया था पैट्रिक शिक का, यूरोज में क्वार्टर फाइनल तक पहुंची थी Czech Republic भी, लेकिन अभी शायद पैट्रिक शिक इंजर्ड है या किसी रीजन से वो स्क्वाड में नहीं है, तो अभी पेनल्टी कौन लेगा इसका मैं श्योर नहीं हूँ, क्योंकि इनके अलावा डरीडा लेते थे, वो भी एक्सपेक्टेड नहीं स्टार्ट करेंगे, तो अभी पेनल्टी का मैं कोई श्योर नहीं हूँ। आई थिंक यांगटो, सूचेक, लोजेक इनमें से कोई पेनल्टी ले सकता है। फिलहाल ये मैंने Czech Republic के स्टेट लिखे हैं वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स के। अभी जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं एक टू नील स्पेन विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ, दूसरी मेरी एक टू वन है, बट मेरे अकॉर्डिंग स्पेन एक क्लियर कट फेवरेट टीम रहेगी। तो ये मेरी डेमो ऑफ टीम है। गोलकीपर मैंने Czech Republic के वाचलिक लिए, चारों डिफेंडर मैंने स्पेन के लिए लिए, मैंने ओल्मो को पिक किया है, मैंने फेरन टोरिस को पिक किया है और मैंने राहुल डी थॉमस को भी पिक किया है। चेंज क्या कर सकते हैं आप, ओल्मो वाले प्लेस में आप पाब्लो गावी ले सकते हैं, या आप ओल्मो और गावी दोनों को पिक करके इनिगो मार्टिनेज ड्रॉप कर सकते हैं, या आप राहुल डी थॉमस आपको लग रहा है फ्लॉप जगह, इसको ड्रॉप करके ओल्मो गावी या ओल्मो रॉड्री इनको पिक कर सकते हैं। यहाँ मैंने यांगटो और सूचेक पिक किए हैं और मैंने सैडलैक को पिक किया। आप सैडलैक वाले प्लेस में उनका जो राइट विंग बैक है व्लादिमीर सुफाल उसके साथ, या लेफ्ट विंग बैक में मटेजो या जेलेनी में जो खेलेगा उस बंदे को पिक कर सकते हैं। फिलहाल अगर ये इलेवन होती है, मैं फेरन टोरेस को फिर से एक बार ट्रस्ट करके कैप्टनसी दूंगा। अगर मोराता खेलता है वो भी टॉप ऑप्शन बन जाएंगे। वाइस कैप्टनसी में आपके पास राहुल डी थॉमस का ऑप्शन है, डैनी ओल्मो का ऑप्शन है, करवाहाल और मार्कोस अलोंसो का भी ऑप्शन है। तो फिलहाल ये मेरी डेमो ऑफ टीम थी। जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल टीम होगी विथ कैप्टन वाइस कैप्टन आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लीजिए।